अलवर में भीवाडी के नंगली अगाउं में चुनावी रंजिश को लेकर दो पक्षों में लाठी बाटा जंग हो गई इस गटना में बीजेपी के एक वाड पाश दयानन उर्फ नंदू गंभी रूप से घायल हो गए कि दूसरे पक्ष के लोगों ने उन पर जान लेवा हमला करते हुए फाइरिंग कर दी उन्होंने दूसरे पक्ष के कॉंग्रेस कारे करताओं पर हार से बोखला कर घटना को अंजाम देने का आरोप लगाया है फिलहाल दयानन का उपचार अलवर में जारी है दूसरी और फूलबाग थानापुलस ने बताया कि इन दोनों पक्षों में किसी बात को लेकर पुरानी रंजिश चली आ रही थी आम लाजो जगड़ाबाज हुआ है यह नंगलिया गाउंड में हमें सुचना मिली थी जाड़े जास पास कि दो पक्षों में कापी लाटी वाटा जंग हो गया है और तुरंट कोंचे था हम पूरे जापते के साथ हम पूंचे तो पता चला कि के नंदू पारसर है उसके रही दूसर उनी के परिवार का कोई कल अब हम दोनों पक्सों में आपस में कोई लड़ा हो गया ता पूरू में भी इनके लड़ा हो चुका है जो समकाद़ जगड़ा जगड़े में मनीस और कली ने और इसके साथ एक और हुंदा था उसने मिलके नंदू पारसद नंदू पारसद भी है उसके जाद मार पीट कर इसके पैरों अनों डंडे हों डे मारे हैं सिर में भी चोट आयो था ही तो हमने जाके इसको तुरदो किया रूपिर उसको नंदू पारसद को लेकर ओम हॉस्पिटल में चले गा है कि हम माई इलाज करें हैं ओम हॉस्पिटल से हमको आगे रवाडी रेफर कर दिया गया है कि पैरों में फ्रेक्ट जाए